हेलो एवरीवन, क्या pregnancy टाइम में tetanus के इंजेक्शन लगवाना ज़रूरी होता है? अगर हाँ, तो आपको pregnancy के कौन से महीने में इंजेक्शन लगवाने चाहिए, कितने इंजेक्शन लगवाने चाहिए? अगर आप भी इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्या आपको ये इंजेक्शन लगे हैं या नहीं, और लगे हैं तो कौन से महीने में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आपको हमारी videos इन्फॉर्मेटिव लगती हैं, अच्छी लगती हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। तो देखिए फ्रेंड्स, pregnancy टाइम में tetanus का इंजेक्शन लगवाना बहुत ज़रूरी होता है। tetanus एक ऐसा इन्फेक्शन होता है जो कि एक बैक्टीरिया की वजह से होता है, जिसे हम कहते हैं क्लॉस्ट्रीडियम टेटेनाई। जब भी आपको चोट लग जाती है, उस जगह पर घाव हो जाता है और आप उस जगह का साफ सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं, हाइजीन मेंटेन नहीं करते हैं, तो उस घाव के थ्रू जो बैक्टीरिया के स्पोर्स है ना, ये आपकी बॉडी में एंटर कर जाते हैं। और tetanus एक जानलेवा बीमारी है जो कि सीधे आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर असर डालती है और इसमें आपकी जो मसल्स होती हैं, जो मांसपेशियां होती हैं, वो सिकुड़ने लग जाती हैं, स्पेशली नेक की और जॉ की, जिसे हम लॉक जॉ भी कहते हैं। Pregnancy टाइम में अगर आपको ये बीमारी हो जाती है तो ये आपके लिए और आपके होने वाले बच्चे दोनों के लिए ही बहुत खतरनाक है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि एक जानलेवा बीमारी भी हो सकती है। तो इसीलिए pregnancy टाइम में tetanus का इंजेक्शन लगवाना ज़रूरी हो जाता है, ताकि आपको ये इन्फेक्शन ना हो, आपके होने वाले बच्चे को इन्फेक्शन ना हो और साथ ही साथ प्री मैच्योर डिलीवरी होने के चांसेस भी नहीं होते हैं। अब आपको ये समझ में आ गया कि pregnancy में tetanus यानी टीटी का इंजेक्शन लगवाना ज़रूरी है और वो क्यों ज़रूरी है ये भी मैंने आपको बता दिया। अब दूसरी चीज़ हमें जाननी है कि हमें pregnancy में ये इंजेक्शन कब कब लगते हैं, यानी कौन से महीने में लगते हैं, कितनी बार लगते हैं। चलिए वो जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इस tetanus की दो डोज होती हैं। फर्स्ट डोज जो आपको लगती है वो लगती है फर्स्ट ट्राइमेस्टर के एंड में, यानी कि तीन महीने के एंड में आपको फर्स्ट डोज लगता है tetanus का। और जो दूसरा डोज होगा वो पहली डोज जब भी आपको लगी है उसके चार हफ्ते बाद, यानी एक महीने के गैप के बाद लगती है, क्योंकि इन दोनों डोजेस के बीच में चार हफ्ते का जो गैप है वो होना ही चाहिए। अगर आप तीन साल के अंदर दोबारा प्रेग्नेंट हुए हैं और पहली बार आपको ये दोनों डोज लग चुकी हैं तो इस बार आपको बस एक बूस्टर दिया जाता है। हर हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल हो चाहे गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो, वहाँ पर ये tetanus का इंजेक्शन ज़रूर लगाया जाता है। तो जिस भी डॉक्टर से आप ट्रीटमेंट करवा रहे हैं एक बार उनसे ज़रूर कंसल्ट करें, क्योंकि ये tetanus का इंजेक्शन लगवाना बहुत ज़रूरी होता है। इस tetanus के इंजेक्शन को लगवाते वक्त आपको कुछ बातों का हमेशा ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़, ये इंजेक्शन आपको किसी एक्सपीरियंस डॉक्टर से ही लगवाना है, ऐसे नहीं कि किसी से भी लगवा लिया। अच्छे डॉक्टर के पास जाइए और उनसे इंजेक्शन लगवाइए। नंबर टू, अगर आपने ये इंजेक्शन लगवाया है और उसके बाद से ही आपको पेन हो रहा है, स्वेलिंग हो रही है, आपको फीवर हो रहा है, या फिर जब से इंजेक्शन लगवाया है तब से आपको अच्छा नहीं लग रहा है, अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, तो आपको अपने डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए। और तीसरी चीज़ कि दो डोसेस के बीच में एक महीने का गैप ज़रूर होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अपने बेबी को और अपने आप को tetanus जैसी जानलेवा बीमारी से बचाने के लिए ये इंजेक्शन आप प्रेगनेंसी टाइम में ज़रूर लगवाएं और इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। जो चीज़ें मैंने बताई हैं इनका ज़रूर ज़रूर ध्यान रखें। अभी भी आपका कोई सवाल है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.